हेलो बच्चों,
वक्त पे पहुंचने का अपना पुराना आदत है और आज हम एक नया चैप्टर शुरू करने वाले हैं, trigonometric functions. Trigonometric functions की माया को खोजा नहीं जाता, trigonometric Functions की माया में खोया जाता है। और आज हम आपको लेने आए हैं Trigonometric Functions के इस माया जाल के अंदर। bhannat चैप्टर है एकदम, बिल्कुल बेसिक के साथ हम इसकी शुरुआत करेंगे। क्लास टेंथ में भी trigonometry नाम का चैप्टर बच्चों को सिखाया जाता है। ओ चचा, म्यूजिक बंद करो पहले। भाई का आज पहला लेक्चर है भाई, Trigonometric Functions का पढ़ाने दीजिए। तो हाँ, टेंथ क्लास में जो चैप्टर का नाम था वो trigonometry था। क्या था? trigonometry. और इलेवेंथ क्लास में आपने एनसीईआरटी में देखा होगा चैप्टर का नाम बन चुका है Trigonometric Functions. Trigonometry में होता क्या है, sine theta, cos theta, tan theta, cot theta, secant theta, cosecant theta, इनको हम as a trigonometric ratio deal करते हैं। लेकिन Trigonometric Functions में हम sine, cos, tan, cot, secant, cosecant को एज अ फंक्शन डील करते हैं। तो जो सिंपल trigonometry हमारी हुआ करती थी अब आके बन चुकी है Trigonometric Functions. हम sine, cos, tan, cot, secant, cosecant को एज अ फंक्शन डील करेंगे। क्लियर है? Trigonometric Functions को या trigonometry को प्लेन trigonometry भी बोला जाता है। इसको प्लेन trigonometry इसलिए बोलते हैं क्योंकि इसमें प्लेन एंगल्स का डिस्कशन किया जाता है। प्लेन एंगल्स का डिस्कशन बोले तो वो एंगल्स जो एक प्लेन में बने हों, हम प्लेन trigonometry का डिस्कशन करेंगे, एक प्लेन में एंगल बने हों। प्लेन एंगल के अलावा भी कई प्रकार के एंगल होते हैं, जैसे सॉलिड एंगल जो है वो भी सुना होगा आपने, सॉलिड एंगल होता है। लेकिन हमारा ये जो चैप्टर है ये प्लेन एंगल के ऊपर बेस्ड है, इसमें प्लेन एंगल्स का इस्तेमाल किया जाएगा। ट्रिगोनोमेट्रिक फंक्शन काफी पुराना चैप्टर है, कई सौ साल पहले इसकी डेवलपमेंट हो चुकी थी। इंडियन मैथमेटिशियंस का भी बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन रहा है। कुछ बुक्स पढ़ने के बाद मुझको मालूम चला कि इंडियन, इंडियन मैथमेटिशियंस ने Trigonometric Functions की डेवलपमेंट में बहुत योगदान दिया है और इंडियंस वर्ल्ड में सबसे पहले Trigonometric Functions, ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज की जानकारी रखते थे। इंडिया का बहुत कंट्रीब्यूशन मैथमेटिक्स में हमेशा से ही रहा है और trigonometry में भी एक अच्छा खासा कंट्रीब्यूशन रहा है। ठीक है, जीरो बनाया मेरे भारत ने, trigonometry में भी हमारे भारत का बहुत कंट्रीब्यूशन रहा है। खैर चलते हैं आगे। सबसे पहले हम एंगल के बारे में सीखेंगे, प्लेन एंगल के बारे में सीखेंगे।
एक एंगल को इस प्रकार से डिफाइन किया जाता है। एक सर्कल ले लेते हैं हम, सर्कल का आप देखिए ये सेंटर है, ठीक है, सर्कल का ये सेंटर है और हमने इस सर्कल की एक आर्क कंसीडर कर ली। आप ध्यान से देखिए, इस सर्कल की ये जो आर्क है, इस आर्क को ध्यान से देखिए। एंगल के डेफिनेशन मैं आपको बता रहा हूं, बिल्कुल ध्यान से देखेंगे। सर्कल की जो आर्क है, इस आर्क की जो लेंथ है ना, लेंथ, इस आर्क की लेंथ को अगर अपन एल ले लें और सर्कल की जो रेडियस है इसको ले लेते हैं आर। सर्कल की जो रेडियस है इसको ले लिया मैंने आर। ध्यान से सुनना, आर्क की जो लेंथ है इस लेंथ को सर्कल की रेडियस आर से अगर डिवाइड कर दें, आर्क की जो लेंथ है एल, इसको सर्कल की रेडियस से अगर डिवाइड कर दें, ध्यान से सुनना, आर्क की जो ये लेंथ है एल, इसको सर्कल की रेडियस से अगर डिवाइड कर दें तो आंसर आ जाएगा ये वाला एंगल। ये वाला एंगल अगर थीटा है तो थीटा कभी निकालना हो तो वो सर्कल की जो आर्क लेंथ है एल, इसको डिवाइड कर दें अगर रेडियस से तो आ जाएगा एंगल। एंगल को सर्कल का इस्तेमाल करते हुए ही डिफाइन किया गया है और आर्क लेंथ अपॉन रेडियस कर देंगे किसी भी सर्कल की तो इस आर्क लेंथ ने जो सेंटर पे एंगल बनाया है वो आपको मिल जाएगा। क्लियर है? कोई भी जब एंगल बनता है तो उसके लिए एक इनिशियल लाइन की जरूरत होती है, एक इनिशियल लाइन की जरूरत होती है और एक टर्मिनल लाइन की जरूरत होती है। दो लाइन से मिलकर एंगल बनता है। ये हमारी इनिशियल लाइन है और मान लेते हैं ये हमारी है टर्मिनल लाइन। ध्यान से सुनना मेरी बात को, ये हमारी है टर्मिनल लाइन। तो इनिशियल लाइन और टर्मिनल लाइन ने ये देखिए, ये जो एंगल है ये वाला एंगल बनाया है और यहाँ पे इनिशियल से टर्मिनल लाइन जब गए हैं तो यहाँ पे देखिए इस प्रकार का एंटी क्लॉकवाइज रोटेशन हुआ है, ठीक है ना। इनिशियल लाइन से टर्मिनल लाइन यूं गए हैं हम, एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में गए हैं। ये वाला जो डायरेक्शन होता है, ये वाले डायरेक्शन को बोलते हैं anti clockwise direction. Anti clockwise, ये हमारा एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन है। एंटी क्लॉकवाइज का एक नाम और होता है, इसको काउंटर क्लॉकवाइज भी बोलते हैं, इसको काउंटर क्लॉकवाइज डायरेक्शन भी बोलते हैं, ठीक है। तो यहां पे देखिए एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में एंगल बना है। इनिशियल लाइन और टर्मिनल लाइन को देख करके हम ये बता सकते हैं कि एंगल का डायरेक्शन क्या होगा, ठीक है ना। यहां पे यहां पे अगर इनिशियल लाइन कुछ ऐसी ले लूं और टर्मिनल लाइन कुछ यूं ले लूं टर्मिनल लाइन कुछ ऐसी ले लेंगे अपन, तो क्लियरली अपन देख सकते हैं जो एंगल बना है ये क्लॉकवाइज सेंस में बना है। इस, इस, इस जगह पे यहां जो एंगल बना है ये क्लॉकवाइज सेंस में बना है। तो एंगल कैसे बना? क्लॉकवाइज सेंस में। यूं जब रोटेशन हो रहा हो तो इसको बोलते हैं क्लॉकवाइज रोटेशन या clockwise sense, clockwise direction. This is clockwise direction या क्लॉकवाइज रोटेशन। ये क्लॉकवाइज रोटेशन है, ठीक है ना, रोटेशन बोलना ज्यादा ठीक है। दिस इज एंटी क्लॉकवाइज और counter clockwise and this is clockwise rotation, ठीक है ना। यूं अगर रोटेशन हो तो उसको एंटी क्लॉकवाइज बोलते हैं, इस प्रकार के रोटेशन को क्लॉकवाइज बोलते हैं। यहां पे देखिए आप, जब एंगल एंटी क्लॉकवाइज सेंस में बने तो उस एंगल को पॉजिटिव एंगल ट्रीट किया जाता है। इस एंगल को बोलेंगे, ये हमारा है पॉजिटिव एंगल। इसको मेजर करेंगे तो पॉजिटिव साइन के साथ मेजर करना है, ये हमारा पॉजिटिव एंगल है। और जब एंगल क्लॉकवाइज रोटेशन से बना हो वो होता है नेगेटिव एंगल। ये हमारा नेगेटिव एंगल है। एंगल पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों हो सकता है, वो डिपेंड करता है कि हमने एंगल ट्रेस कैसे किया है। अगर एंगल हमारा एंटी क्लॉकवाइज सेंस में बना है तो पॉजिटिव लेंगे, उसकी वैल्यू को पॉजिटिव एंगल होगा, और इस तरीके से नेगेटिव यहां पे एंगल होगा अगर हमने क्लॉकवाइज सेंस में एंगल को बनाया है तो, ठीक है। तो एंगल की डेफिनेशन अपने को क्लियर है और एंगल का पॉजिटिव और नेगेटिव होने का मीनिंग भी अपने को क्लियर है, ठीक है। यहां जो एल और आर को, यहां जो एल और आर को डिवाइड करके जो एंगल आता है ना, थीटा जो आता है, ये थीटा की जो यूनिट आती है वो रेडियन में निकल के आती है। थीटा की जो यूनिट यहां से निकल के आती है वो रेडियन में निकल के आती है। SI unit of theta is radian, SI unit of angle is radian. और यहां से जो निकल के आएगा वो एंगल रेडियन में निकल के आएगा। क्या मीनिंग है कहने का? कहने का मीनिंग कुछ यूं है कि अगर मान लो मैं ले लूं एक फोर मीटर रेडियस का सर्कल ले लूं, एक फोर मीटर रेडियस का सर्कल ले लूं, और इस सर्कल में जो आर्क लेंथ मैंने लगाई वो मान लो टू मीटर की ले लेता हूं मैं। ये जो आर्क लेंथ है ये टू मीटर की यहां पे ले ली मैंने। तो अगर मैं आपको कहूं कि एंगल मुझे निकाल के दिखाओ जो सेंटर पे इस आर्क ने बनाया है, ये वाला एंगल जो सेंटर पे इस आर्क ने बनाया है, अगर ये निकालना हो तो कैसे निकालेंगे? एल अपॉन आर करके निकालेंगे। एल अपॉन आर, एल कितना है? एल टू मीटर है, आर कितना है, आर फोर मीटर है। तो यहाँ पे देखिए सेम यूनिट में होना चाहिए एल और आर, ठीक है, मीटर से मीटर तो कटा। अब देखिए टू बाय फोर जो है ये हो गया वन बाय टू। ये वन बाय टू जो आया है ये रेडियन में आया है, ये वन बाय टू जो आया है रेडियन में आया है। एंगल को मेजर करने की कई सारी यूनिट्स होती हैं। जैसे हम लेंथ को मेजर करते हैं metre, kilometre, centimetre, millimetre, miles, कई प्रकार की यूनिट्स होती हैं। कुछ यूँ ही प्रकार से एंगल को मेजर करने की भी कई सारी यूनिट्स होती हैं। हमारे सिलेबस में एंगल को मेजर करने की दो यूनिट्स हैं। जो पहली यूनिट है वो है रेडियन मेजरमेंट, और जो दूसरी यूनिट है जिससे आप भली भांति परिचित हो, बचपन से एंगल मेजर करते आ रहे हो, वो है आपकी डिग्री मेजरमेंट। रेडियन मेजरमेंट और डिग्री मेजरमेंट में आपस में क्या रिलेशन होता है ये भी तुम्हारा भाई तुमको बताएगा। तो सबसे पहले तो मैं आपको बता दूँ कि यहाँ एल बाई आर फॉर्मूले से जो एंगल निकलता है वो रेडियन में निकलता है, और जो रेडियन है यहाँ पे मैंने मेंशन कर दिया कि जो रेडियन है वो एंगल की एसआई यूनिट है, वो एंगल की एसआई यूनिट है, ठीक है। रेडियन मेजरमेंट और डिग्री मेजरमेंट दोनों क्या होते हैं डिटेल में समझाऊँगा, और दोनों में रिलेशन क्या होता है ये भी मैं आपको डिटेल में समझाऊँगा। लेकिन उससे पहले एंगल के बारे में कुछ और बातें जान लेते हैं। यहाँ पे एक बात अपन ने जान, जान ली कि एंगल पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों हो सकता है। मैं आपसे पूछना चाहता हूँ कि क्या एंगल जीरो भी हो सकता है क्या? बिल्कुल एंगल जीरो भी हो सकता है। अगर मान लो ये हमारी इनिशियल लाइन है, ये हमारी इनिशियल लाइन है, और टर्मिनल लाइन भी अगर मान लो इसी के ऊपर हो, ये अगर टर्मिनल लाइन हो, अरे समझ में आ रहा है क्या भाई? ये अगर टर्मिनल लाइन हो तो यहाँ पे एंगल देखा जाए तो स्वैप हुआ ही नहीं। यहाँ जो एंगल बनेगा ये बनेगा जीरो डिग्री का एंगल या जीरो रेडियन का एंगल, ठीक है ना। यहाँ पे जो एंगल आएगा आपका, जो थीटा आएगा आपका, वो आएगा जीरो डिग्री या फिर जीरो रेडियन भी बोल सकते हैं आप, zero radians, zero degree zero radian एक ही बात होती है, ठीक है। तो जीरो डिग्री एंगल हो सकता है, पॉजिटिव में एंगल हो सकता है, पॉजिटिव में एंगल हो सकता है, नेगेटिव में एंगल हो सकता है। अब आइए ये जानते हैं, अब आइए ये जानते हैं कि पॉजिटिव में कितना पॉजिटिव एंगल हो सकता है और नेगेटिव में कितना नेगेटिव एंगल हो सकता है। बड़ी सिंपल सिंपल सी बातें हैं। टेंथ क्लास की जो trigonometry थी उसमें एंगल जनरली आप लोगों ने 90 डिग्री तक देखे थे trigonometry के अंदर, लेकिन अब हम माइनस में, प्लस में, माइनस और प्लस में बहुत बड़े बड़े छोटे छोटे एंगल सारे देखने वाले हैं। तो यहाँ अगर मान लो मैं इनिशियल लाइन कुछ ऐसी ले लूँ, इनिशियल लाइन कुछ यूं ले ली और टर्मिनल लाइन लगा दी कुछ यूं इस प्रकार से, कुछ यूं लगा दी। तो आप देखिए 90 डिग्री से बड़ा एंगल भी हो सकता है। आप देख लीजिए ये वाला जो एंगल है ये ग्रेटर देन 90 डिग्री है, ये हमारी टर्मिनल लाइन है, ये हमारी टर्मिनल लाइन है, ठीक है ना, 90 डिग्री से बड़ा एंगल हो गया। अब यहां पे आप देखिए अगर मैं टर्मिनल लाइन को क्या किया, ये हमारी इनिशियल लाइन है, ठीक है ना, इनिशियल लाइन। अब इनिशियल लाइन से टर्मिनल लाइन देखो, मैं ऐसे रोटेट करते करते रोटेट करते करते you angle बना रहा हूं, बना रहा हूं, बना रहा हूं, ऐसे करते रोटेट करता गया करता गया करता गया करता गया और टर्मिनल लाइन मैंने यहां बना दी। यहां जो टर्मिनल लाइन मैंने बनाई है ये मैंने इनिशियल लाइन को यूं रोटेट कर करके कर करके कर करके कर करके यहां तक मैं ऐसे करके मैंने ऐसे बनाई है। तो जब आप यहाँ ये रोटेशन कुछ ऐसे करके और टर्मिनल लाइन यहाँ पे अगर आप बनाएंगे तो आप देखिए ये वाला एंगल आपका बना है। आप ध्यान से देखिए ये वाला एंगल आपका बना है और ये एंगल तो देखिए 180 डिग्री से भी बड़ा है। तो एंगल जो है वो 180 डिग्री से बड़ा भी हो सकता है। एंगल जो है वो 90 डिग्री और 180 डिग्री के बीच में भी हो सकता है। 90 से छोटे एंगल तो आपने देखे ही हैं, ठीक है। मैं आपको बताऊं कि दो लाइंस के बीच का एंगल 360 डिग्री भी हो सकता है। देखिए आप, हुआ क्या कि ये हमारी इनिशियल लाइन थी, ठीक है ना, ये हमारी इनिशियल लाइन है। अब इनिशियल लाइन है, अब टर्मिनल लाइन क्या हुआ, देखो एक लाइन को मैंने ऐसे रोटेट करके रोटेट करके यूं रोटेट करता गया, पूरा एक रिवोल्यूशन बना दिया है ना, पूरा एक रिवोल्यूशन बना दिया, ठीक है। और ये हमारी हो गई टर्मिनल लाइन। टर्मिनल लाइन कैसे हुई, इनिशियल लाइन को पूरा रोटेट करा है, पूरा एक राउंड लगवाया है और फिर जो हमारी लाइन बनी है वो टर्मिनल लाइन बनी है। और ये जो पूरा एंगल बना है ये पूरा 360 डिग्री का एंगल बना है। कुछ लोग इसको देख करके कहेंगे कि भैया जी ये 360 डिग्री का एंगल बना है और आपने भी थोड़ी देर पहले 0 डिग्री का जो एंगल बनाया था ये तो सेम है। बिल्कुल ठीक है भाई, कोई प्रॉब्लम नहीं है। 0 डिग्री का जो एंगल है, 0 डिग्री का जो एंगल है और जो 360 डिग्री का जो एंगल है बिल्कुल बराबर है, इसमें कोई समस्या नहीं है। बात समझ में आ रही है आपको? तो दो एंगल आपस में बराबर जो है ना, उनका फिजिकल सेंस, फिजिकल मीनिंग जो है वो बराबर भी हो सकता है, ज्योमेट्रिकल मीनिंग जो है उनका बराबर हो सकता है, इसमें कोई समस्या नहीं है। जब trigonometry हम आगे और डिस्कस करेंगे तो आप देखा करेंगे कि साइन 360 डिग्री की वैल्यू और साइन 0 डिग्री की वैल्यू आपको बराबर मिला करेगी। क्यों बराबर मिला करेगी? क्योंकि 360 डिग्री का जो मीनिंग है और 0 डिग्री का जो मीनिंग है वो सेम है, तो साइन 360 डिग्री और साइन 0 डिग्री का मीनिंग भी सेम ही होगा। क्लियर है जी? मूव करते हैं आगे। अब सवाल ये उठता है कि क्या एंगल 360 डिग्री से बड़ा भी हो सकता है क्या? बिल्कुल हो सकता है। 360 डिग्री से बड़ा होने में कौन सी समस्या है? ये हमारी लगा दी मैंने इनिशियल लाइन। अब टर्मिनल लाइन देखिए, हुआ क्या, इनिशियल लाइन हमारी ये है। अब देखो मैंने यूं लाइन को रोटेट करना शुरू किया, लाइन को रोटेट करना शुरू किया, एक चक्कर मरवाया, एक चक्कर मरवा के फिर मैं रुका नहीं, मैं रोटेट करता गया, करता गया, करता गया और फिर मैंने थोड़ा सा और रोटेट कर दिया। तो पहले तो क्या किया, ये पूरा एक चक्कर लगाया, एक चक्कर लगवा के फिर और रोटेट कर दिया यहां तक। तो आप देखिए एंगल कितना बना, 360 डिग्री, और 360 डिग्री से भी बड़ा बन गया, 90 तक आया, यहाँ पे 90 तक आकर के उसके बाद फिर और आगे चला गया। तो मैं आपको कहता हूं एंगल 360 डिग्री से बड़ा भी हो सकता है। कितना बड़ा हो सकता है, कितना भी बड़ा हो सकता है। देखिए यहाँ पे अगर मान लो ये हो गया 360 डिग्री, फिर घुमाते गए, ये हो गया 720 डिग्री, फिर घुमाते गए, और बड़ा एंगल हो गया। एंगल जो है वो कितना भी बड़ा हो सकता है। यहाँ पे देखिए बहुत बड़ा एंगल बना दिया अपन ने। एंगल इन्फिनिटी भी हो सकता है, एंगल बहुत बड़ा हो सकता है। अगर मान लो इसको घुमाते रहो, घुमाते रहो, घुमाते रहो, घुमाते रहो, सदियों तक घुमाते रहो, सदियों तक घुमाते रहो, घुमाते रहो, बहुत बड़ा एंगल बनता चला जाएगा। मैं आपको इतना बताना चाहता हूं, एंगल बहुत लार्ज भी हो सकता है, इन्फिनिटी भी हो सकता है। Angle can approach to infinity, angle can approach, angle can approach to infinity. दोस्तों मेरी इस बात को ध्यान रखना, पूरी trigonometry में हम इस बात का इस्तेमाल करेंगे। एंगल इन्फिनिटी को अप्रोच कर सकता है। और यहां पे देखिए एक कड़क बात आपके सामने बता रहा हूं कि अगर आप यूं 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 घुमाओगे, यूं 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 इस डायरेक्शन में घुमाओगे, पॉजिटिव में एंगल बढ़ता बढ़ता जाएगा, इन्फिनिटी तक पहुंच जाएगा। लेकिन अगर आप क्लॉकवाइज घुमाना शुरू करोगे तो एंगल माइनस में होता चला जाएगा और माइनस इन्फिनिटी तक भी पहुंच सकता है, अगर आपने कई सौ साल उस रोटेशन को ऐसे चालू रखा, चालू रखा तो। एकदम bhannat बात है। तो यहां पे एंगल जो है वो माइनस इन्फिनिटी तक भी पहुंच सकता है। Angle can approach to minus infinity as well. तो यहां पे एक बड़ी मस्त बात अपने को सीखने को मिली है, बड़ी bhannat बात, बड़ी सिंपल बात है, लेकिन इसका इस्तेमाल जो है वो अपन आगे करेंगे। और ये बड़ी टेक्निकल सी बात है कि जो एंगल है वो माइनस इन्फिनिटी से इन्फिनिटी कोई भी वैल्यू ले सकता है। एंगल माइनस इन्फिनिटी से इन्फिनिटी कोई भी वैल्यू ले सकता है। Angle can be any number from minus infinity से इन्फिनिटी। बात समझ में आ रही है आपको? सो, ये देखिए एंगल की कहानी हुई, ठीक है ना। अब जो है, अब बात करते हैं एंगल के मेजरमेंट की, ठीक है। एंगल को मेजर डिग्री में भी किया जा सकता है, रेडियन में भी किया जा सकता है। और भी मेजरमेंट के कई सिस्टम हैं। एक सिस्टम होता है ग्रेड्स में भी मेजर करते हैं एंगल को, लेकिन वो हमारे सिलेबस में नहीं है। हमारे सिलेबस में एंगल के दो मेजरमेंट हैं। एक है डिग्री मेजरमेंट, डिग्री मेजरमेंट मालूम होना चाहिए क्या है, और दूसरा मेजरमेंट है रेडियन मेजरमेंट। रेडियन मेजरमेंट, दोनों ही मेजरमेंट एंगल के बहुत पॉपुलर हैं, काफी पॉपुलर हैं डिग्री मेजरमेंट और रेडियन मेजरमेंट। स्टूडेंट्स को मैंने अक्सर देखा है उनको डिग्री मेजरमेंट बहुत अच्छा लगता है, लेकिन एग्जाम बनाने वालों को, इलेवेंथ ट्वेल्थ क्लास के एग्जाम बनाने वालों को रेडियन मेजरमेंट बहुत पसंद है। क्योंकि टेंथ क्लास में अपन ने सारा एंगल डिग्री में सीखा होता है तो रेडियन मेजरमेंट थोड़ा सा अटपटा लगता है, उसमें लोग छटपटाते हैं। लेकिन लेकिन आपकी अब आदत हो जानी चाहिए एंगल को रेडियन में मेजर करने की भी bhannat तरीके से। डिग्री मेजरमेंट और रेडियन मेजरमेंट में आपस में रिलेशन आइए समझते हैं क्या होता है। देखिए भाई, सिंपल सी बात है, कोई लंबी चौड़ी बात नहीं है कि ये जो एंगल बना है ना, इनिशियल लाइन मान लो ये ले ली और ये ले ली हमने टर्मिनल लाइन। इनिशियल लाइन और टर्मिनल लाइन ने ये जो एंगल बनाया है ना, ये वाला जो एंगल बनाया है, इस एंगल को बोलते हैं 180 डिग्री। क्या बोलते हैं? 180 डिग्री। आपको मालूम होगा स्ट्रेट एंगल है ये। कौन सा एंगल है ये? स्ट्रेट एंगल है। स्ट्रेट एंगल का जो मेजरमेंट होता है, स्ट्रेट एंगल का जो मेजरमेंट होता है वो 180 डिग्री होता है। और यहां पे रेडियन मेजरमेंट में अगर इसी एंगल को मेजर करना हो, दो अलग-अलग सिस्टम ऑफ मेजरमेंट है ये, ये दो अलग-अलग सिस्टम ऑफ मेजरमेंट है। इस सिस्टम ऑफ मेजरमेंट में इसको बोलते हैं, स्ट्रेट एंगल को बोलते हैं 180 डिग्री, और इस सिस्टम ऑफ मेजरमेंट में इस एंगल को बोलते हैं पाई रेडियंस। क्या बोलते हैं? Pi radians. इस सिस्टम ऑफ मेजरमेंट में स्ट्रेट एंगल को बोलते हैं 180 डिग्री, और इस सिस्टम ऑफ मेजरमेंट में इस स्ट्रेट एंगल को बोलते हैं पाई रेडियंस। क्या बोलते हैं? Pi radians. मैं आपको बता दूं, पाई रेडियंस लिखने का एक और तरीका भी होता है। पाई के ऊपर छोटा सा सी लगा देते हैं, इसका मीनिंग भी रेडियन होता है। पाई के ऊपर सी लगा दें या किसी भी नंबर के ऊपर सी लगा दें तो समझ जाना एंगल यहां पे मेजर किया गया है रेडियंस में। अगर किसी भी नंबर के ऊपर आपने डिग्री लगा दिया तो इसका मतलब एंगल मेजर किया गया है रेडियन में। आपको एक देखिए बहुत इंपॉर्टेंट बात यहां पे नोट करनी है, एक नंबर के ऊपर अगर आपने डिग्री लगा दिया तो इसका मतलब ये 2 डिग्री एंगल है, लेकिन अगर एक, एक नंबर के ऊपर आपने रेडियन लगा दिया, सी लगा दिया, तो इसका मतलब ये रेडियन मेजरमेंट है। और कई बार एक नंबर के ऊपर कुछ भी नहीं लगाते, ना तो सी लिखते ना डिग्री लिखते, तो बाय डिफॉल्ट ये मान लिया जाता है कि ये एसआई यूनिट में लिखा हुआ है, रेडियन मेजरमेंट है।
समझ में आ रही है? अगर मान लो किसी नंबर के ऊपर या पाई के ऊपर ही कुछ ना लिखूं मैं, ना ही डिग्री लिखूं, ना ही मैं रेडियन लिखूं, कुछ भी ना लिखूं, सिर्फ ऐसे खुला छोड़ दूं इस पाई को, टोपी इसकी ऐसे ही छोड़ दूं, तो ये हमारा रेडियन मेजरमेंट माना जाएगा। यहाँ पे कंफ्यूजन रहती है स्टूडेंट्स को कि यहाँ पे अगर यूं का यूं लिख दें, ना ही डिग्री लिखे ना ही सी लिखे, तो इसका क्या मीनिंग होगा? इसका मीनिंग होगा कि वो रेडियन में लिया दिया गया है एंगल। बात समझ आ रही है आपको? तो यहाँ पे साफ साफ देखने को मिल रहा है आपको कि 180 डिग्री भी स्ट्रेट एंगल है, पाई रेडियंस भी स्ट्रेट एंगल है, तो 180 डिग्री और पाई रेडियंस को बराबर होना चाहिए, होना पड़ेगा। 180 डिग्री हमारा पाई रेडियंस के बराबर होता है। ये वो रिलेशन है जिससे किसी भी एंगल को डिग्री से रेडियन में और रेडियन से डिग्री में कन्वर्ट कर सकते हो। डिग्री से रेडियन में, रेडियन से डिग्री में कन्वर्ट किया जा सकता है किसी भी एंगल को। अपने को बस ये bhannat मस्त रिलेशन मालूम होनी चाहिए कि भाई 180 डिग्री पाई रेडियंस के बराबर होता है। बात समझ में आ रही है? अब यहां से अगर मैं पूछूं कि 1 डिग्री कितने रेडियन के बराबर होता है, तो 180 डिग्री पाई रेडियन के बराबर है, तो 1 degree pi by pi by 180 radian के बराबर हो जाएगा। एंड एंड 1 रेडियन किसके बराबर होगा? 180 बाय पाई डिग्री के बराबर होगा। 1 रेडियन बराबर होगा 180 डिग्री बाय 180 बाय पाई डिग्री के बराबर। समझ में आ रही कि नहीं आ रही बात? तो अपने को ये तीनों बातें मालूम होनी चाहिए। बड़ी सिंपल सिंपल सी बात है, ऊपर वाली मालूम है तो ये दो मालूम हो ही जाएंगी, ठीक है। अब आइए मैं कुछ एंगल आपको दे रहा हूं, डिग्री से रेडियन में कन्वर्ट करते हैं, रेडियन से डिग्री में कन्वर्ट करते हैं, थोड़ी मस्ती करते हैं और आगे चलते हैं। देखिए जरा, मैं आपको बोल रहा हूं कि 90 डिग्री को बताएं कितना रेडियन होगा। भाई सीधी सी बात है, 180 डिग्री पाई रेडियन के बराबर है, इसका इस्तेमाल कर लो आप। दोनों तरफ दो से डिवाइड कर दोगे तो 90 डिग्री हो जाएगा पाई बाय टू रेडियन के बराबर। तो ये हो गया आपका पाई बाय टू रेडियंस के बराबर। सिंपली पाई बाय टू भी लिख दो तो भी चलेगा, पाई बाय टू के ऊपर सी लिख दो तो भी चलेगा, ठीक है ना। ये जो रिलेशन है 180 degree equal to pi radian, इसी से मैं सारे कन्वर्जन कर रहा हूं और आगे भी करता रहूंगा, आप भी कर सकते हो। तो यहां पे मैं बता रहा हूं आपको कि जो 90 डिग्री है वो पाई बाय टू रेडियन है। अगर मैं इसको 3 से डिवाइड कर दूं तो 60 डिग्री हो जाएगा पाई बाय थ्री रेडियन। इसको अगर अपन डिवाइड कर दें 4 से तो 45 डिग्री हो जाएगा पाई बाय फोर रेडियन। इसको डिवाइड कर दें 6 से तो 30 डिग्री हो जाएगा हमारा पाई बाय सिक्स रेडियन। और मैं आपको बता चुका हूं 0 डिग्री और 0 रेडियन बराबर होते हैं आपस में। जब एंगल का मेजरमेंट ही नहीं हुआ है तो चाहे डिग्री हो चाहे मेजर चाहे रेडियन हो, तो 0 डिग्री 0 रेडियन को बराबर होना पड़ेगा। ये वाली वैल्यू बड़ी लविंग होती है, आप लोगों ने टेंथ क्लास में भी सीखी होंगी कि जो 0 degree, 30 degree, 40 degree, 60 degree, 90 degree, ये वाली जो मेजरमेंट्स होती है ना, ये वाली मेजरमेंट्स, ये वाली मेजरमेंट्स बड़ी लविंग होती हैं। हम 0, 30, 45, 60 और 90 डिग्री के sine, cos, tan, cot, secant, cosecant आपने याद किए होंगे। तो इन लविंग मेजरमेंट्स के करस्पॉन्डिंग रेडियन मेजरमेंट एकदम याद हो जाने चाहिए, रट जाने चाहिए, दिमाग में एकदम फिट हो जाने चाहिए। तो भाई तुम्हारा कहता है कि भाई जितना भी डिग्री यहाँ पे लविंग डिग्री लिखा हुआ है उसका सीधा का सीधा रेडियन मेजरमेंट आपको याद हो जाना चाहिए। बात समझ में आ रही है आपको? अब देखिए मैं अगर पूछूं आपसे कि 360 डिग्री कितने रेडियन के बराबर होगा, तो इसका डबल कर दिया तो इसका भी डबल कर दो, 360 डिग्री 2 पाई रेडियन के बराबर हो जाएगा, ठीक है ना। अगर मैं आपसे कहूं 270 डिग्री कितना होगा भाई, तो देखो 90 डिग्री पाई बाय टू है तो 90 का 3 कर दिया 270 डिग्री, तो पाई बाय टू का 3 टाइम्स कर दोगे तो 3 पाई बाय टू हो जाएगा। बात समझ आ रही है आपको? तो 360 डिग्री 270 डिग्री जो है ये रेडियन में अपने 2 पाई और 3 पाई बाय टू होते हैं रेस्पेक्टिवली। आपको जो है दे, एकदम देखते ही मालूम चल जाना चाहिए। मैं रेडियन में कोई बोलूं डिग्री में क्या होगा, डिग्री में कोई बोलूं इनमें से रेडियन में क्या होगा, एकदम देखते ही झट से खट से मालूम आपको चल जाना चाहिए। क्लियर है? एक और बात आपको बता दूं कि जो हमारा डिग्री मेजरमेंट होता है ना, डिग्री मेजरमेंट होता है, इसमें एक और खास बात नोट करने वाली क्या है कि मुझे बताओ कि वन डिग्री कितना छोटा एंगल होगा। वन डिग्री तो बहुत ही छोटा एंगल होगा ना। वन डिग्री की अगर बात करें, वन डिग्री की अगर बात करें तो देखिए बहुत ही छोटा एंगल होगा। मान लेते हैं ये हमारा है, ये हमारा है वन डिग्री। वन डिग्री के अगर साठ हिस्से कर दिए जाएं, वन डिग्री को सिक्सटी पार्ट्स में डिवाइड कर दिया जाए, कितने पार्ट्स में डिवाइड कर दिया जाए? सिक्सटी पार्ट्स में। जैसे एक पार्ट ये हो गया, फिर अगला पार्ट ये हो गया, ऐसे करते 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 इसको सिक्सटी पार्ट्स में डिवाइड कर दिया जाए तो एक पार्ट को बोलते हैं वन मिनट। क्या बोलते हैं? One minute. ये जो एक पार्ट बना है इसको बोलते हैं वन मिनट। मतलब ये हुआ कि वन डिग्री के अंदर, वन डिग्री के अंदर साठ छोटे छोटे एंगल मौजूद होते हैं। वन डिग्री के अंदर होते हैं साठ मिनट्स, और उसको मिनट्स को डिनोट किया जाता है ऐसे डैश से। वन डिग्री में साठ मिनट होते हैं। और एक और यहां पे बात नोट करने वाली होती है, एक मिनट के अंदर साठ सेकंड होते हैं। एंगल को डिग्री और डिग्री के बाद और छोटे एंगल को मिनट में और उससे भी और छोटे एंगल को सेकंड्स में मेजर किया जाता है। ये क्या है अपने? ये है सिक्सटी मिनट्स। एंगल को भी मिनट्स में मेजर किया जाता है, जैसे टाइम को, टाइम को मिनट्स और सेकंड में जो है मेजर किया जाता है, एंगल को भी डिग्री मेजरमेंट के अंदर मिनट्स और सेकंड्स में मेजर किया जाता है। ठीक है, एक मिनट जो होता है वो 60 सेकंड्स के इक्वल होता है और सेकंड्स को कुछ यूं लिखते हैं अपन, ठीक है ना, इसको बोलते हैं 60 सेकंड्स।
इसको बोलते हैं 60 सेकेंड्स, ठीक है। 1 डिग्री जो है, 1 डिग्री में 60 मिनट है, एक मिनट में 60 सेकंड्स हैं, तो 1 डिग्री में हो जाएंगे 3600 सेकंड्स। एकदम क्लियर है। ये तीनों बातें अपने को मालूम होनी चाहिए, क्वेश्चन सॉल्विंग में इनका इस्तेमाल करेंगे। फिर से रिपीट कर देता हूं, 1 डिग्री हुआ हमारा 60 मिनट्स, ठीक है, 1 मिनट हुआ हमारा 60 सेकंड, और 1 डिग्री में सेकंड देखे जाएंगे तो 3600 सेकंड्स हो जाएंगे। क्लियर है जी एकदम। अगर मैं एक छोटा सा सवाल आपको दूं, आ, सवाल ये है कि मुझको बताओ कि 20 डिग्री और 30 मिनट्स में कितने रेडियन होंगे। मेरे को ये जो एंगल है इसको रेडियन में कन्वर्ट करना है। किसको रेडियन में कन्वर्ट करना है? 20 डिग्री और 30 मिनट्स ये एंगल लिखा हुआ है, convert into radian, convert into radian, radian में कन्वर्ट कीजिए इसको। बड़ा सिंपल है रेडियन में कन्वर्ट करना। देखें जरा, 20 डिग्री, इस तरीके के सवाल कई बार आ जाते हैं स्कूल लेवल पे, इस तरीके के सवाल आ जाते हैं। 20 डिग्रीज 30 मिनट्स को अपन लिख सकते हैं 20 डिग्रीज प्लस 30 मिनट्स, ठीक है ना। जैसे कि अपन 1.5 को लिख सकते हैं ना, 1.5 को आप ऐसे लिख सकते हो 1 प्लस 0.5, है ना। 2.7 को आप लिख सकते हो 2 प्लस 0.7। इसी प्रकार से 20 डिग्री 30 मिनट्स को लिख सकते हो 20 डिग्रीज प्लस 30 मिनट्स। अरे बात समझ में आ रही है क्या? बात जरूर समझ में आ रही होगी, ठीक है ना। I know, I know कि तुमको मेरी बात समझ में आ रही है, ठीक है। चलिए इधर, सो 20 डिग्री प्लस 30 मिनट्स हो गया। अब 30 मिनट्स में होता है आधा डिग्री। 30 मिनट्स में आधा डिग्री क्यों होता है भाई? देखिए 60 मिनट्स में होता है एक डिग्री, ठीक है ना। तो 30 मिनट्स में कितना हुआ, इसका आधा करोगे तो इसका भी आधा हो जाएगा, 1/2 डिग्री हो जाएगा। बात समझ आ रही है आपको? तो ये टोटल डिग्री, पहले तो यहां पे क्या था, मिक्स मसाला करके लिखा हुआ था, डिग्री और मिनट्स की खिच्ची पिच्ची कर रखी थी आपस में, डिग्री और मिनट्स को ऐसे खिच्चू पिच्चू कर रखा था, मतलब ना तो पूरा डिग्री दे रखा ना पूरा मिनट में दे रखा। अरे भाई पूरा डिग्री दे दो या तो पूरा मिनट ही दे दो, नहीं दोगे तो भाई बना लेगा। तो इसको पहले पूरा डिग्री में बना रहा हूं, पहले इसको पूरा डिग्री में बना रहा हूं। तो 30 मिनट को पहले 1/2 डिग्री लिखा, और देखो एलसीएम लोगे तो ये हो जाएगा अपना 40 प्लस 1, ठीक है ना, इतना डिग्री बन गया, 41/2 डिग्री बन गया, ठीक है ना। तो ये जो खिच्ची पिच्ची थी इसको पहले डिग्री में पूरे बना लिया, ठीक है। अब सवाल में बोला है कि भाई रेडियन में कन्वर्ट करके दिखाओ, भाई दिखा देंगे, इतना जल्दी काय कर रहे हो, ठीक है, दिखा देंगे तुमको। तो रेडियन में कैसे कन्वर्ट करेंगे, 180 डिग्री जो होता है वो पाई रेडियन होता है, तो 1 डिग्री कितना होगा, 1 डिग्री पाई बाय 180 रेडियन होगा, और इतना डिग्री कितना रेडियन होगा, इतना डिग्री देखोगे तो वो होगा pi by one eighty into forty one by two radian. तो फोर्टी वन बाय टू डिग्री में जो रेडियन बने वो बने forty one pi upon three sixty radians. कितने बने? Forty one pi upon three sixty radians. तो यहां पे क्लियर हो गई है बात कि फोर्टी वन बाय टू डिग्री जो हमारे ट्वेंटी डिग्री थर्टी मिनट्स के बराबर थे, जो हमारा ट्वेंटी डिग्री थर्टी मिनट्स के बराबर था, वो हो गया रेडियन के अंदर forty one pi upon three sixty radians के बराबर। बात समझ में आ रही है? तो आई होप आपको पूरी बात जो है यहाँ पे क्लियर हुई होगी कि इस तरीके के सवाल जो है ना, डिग्री मेजरमेंट और मिनट मेजरमेंट का जो है इस्तेमाल करते हुए एक एंगल लिखा हो और उसको रेडियन में कन्वर्ट करने के लिए बोला जाए तो आप खटाक से एकदम उसको रेडियन में कन्वर्ट कर सकते हो। ठीक है, मूव करते हैं आगे। एक छोटी सी बात मैं आपको बता दूं, कई बार एंगल को रिवोल्यूशन में भी मेजर किया जाता है, नंबर ऑफ रिवोल्यूशंस में भी मेजर किया जाता है। नंबर ऑफ रिवोल्यूशन का मतलब क्या होता है भाई? देखो, एक रिवोल्यूशन क्या होता है, ये हमारी मान लो इनिशियल लाइन है, ठीक है ना। इस इनिशियल लाइन ने क्या किया, ये इनिशियल लाइन ने पूरा एक रिवोल्यूशन ले लिया, पूरा एक रिवोल्यूशन ले लिया और उसकी जो फाइनल पोजीशन है वो हमारी हो गई ये वाली, ठीक है। फाइनल पोजीशन एकदम इसी के ऊपर आके डट गई है, ये हो गई फाइनल लाइन, ठीक है। तो जो पूरा एक रिवोल्यूशन, ये जो पूरा जो एंगल यहाँ पे बना है, इस एंगल को बोलते हैं वन रिवोल्यूशन। इस एंगल को क्या बोलते हैं? वन रिवोल्यूशन, ठीक है। अगर डिग्री मेजरमेंट में देखा जाए, अगर डिग्री मेजरमेंट में देखा जाए कि जो वन रिवोल्यूशन है वो कितने डिग्री के बराबर हुआ, तो ये हुआ 360 डिग्रीज के बराबर। वन रिवोल्यूशन किसके बराबर हुआ? 360 डिग्रीज के बराबर। और रेडियन में देखा जाए तो देखो स्ट्रेट एंगल पाई रेडियन होता है, तो पाई प्लस पाई कितना हो गया? 2 पाई रेडियंस। तो मैं आपको बता दूं वन रिवोल्यूशन 360 डिग्री के बराबर होता है, या फिर रेडियन में बोल सकते हो वन रिवोल्यूशन हमारा 2 पाई रेडियंस के बराबर होता है। तो कभी रिवोल्यूशन का प्रयोग भी अगर कोई करे, रिवोल्यूशन बोले तो पूरा एक चक्र, पूरा एक चक्र घूमने में जो लगता है वो 360 डिग्री लगता है, ठीक है ना। सो रिवोल्यूशन की बात करें, डिग्री की बात करें या फिर रेडियन की बात करें, आपको बात एकदम समझ में आनी चाहिए। चलिए एंगल का पूरा एकदम हमने बेसिक समझ लिया है। अब आइए कुछ सवाल एक दो कर लेते हैं। स्क्रीन पे आपके सामने सवाल है। स्क्रीन पे जो सवाल है उसमें लिखा है कि if in two circles arc of the same length, दो सर्कल्स हैं उनमें सेम लेंथ की आर्क जो है एक सर्कल में 60 डिग्री का एंगल बनाती है, दूसरे में 75 डिग्री का एंगल बनाती है at the centre, find the ratio of their radii. Simple सवाल है। इस प्रकार के छोटे मोटे सवाल जो है छोटे मोटे एग्जाम में आते रहते हैं, छोटे छोटे शहरों में ऐसी घटनाएं होती रहती है, ठीक है ना। लेकिन भाई का दिल छोटा नहीं है, भाई का दिल बहुत बड़ा है। देखिए जरा, बड़े बड़े सवाल भी करेंगे, छोटे छोटे सवाल भी करेंगे।
If in two circles arc of same length, देखिए दो सर्कल हैं, एक ये वाला सर्कल है, एक ये वाला सर्कल है, ठीक है ना। इस सर्कल की जो रेडियस है, इस सर्कल की जो रेडियस है वो आर वन है और इसकी इसकी ले लेते हैं are to, ठीक है ना। पहले तो सेंटर बना लेता हूं इनकी मैं, ठीक है। सेम लेंथ की आर्क ले ली। यहां पे देखिए जो आर्क की लेंथ यहां पे है उतनी ही लेंथ मैंने ले ली यहां पे भी, ठीक है ना। सेम लेंथ की आर्क, इसने कहा सेम लेंथ की आर्क लीजिए आप। भाई अगर हमें कहा जाएगा वो करना पड़ेगा ना, एग्जामिनर हमको कहे और हम ना करें, भाई ऐसा थोड़ी होता है। इज्जत करते हैं एग्जामिनर की, ठीक है ना, इज्जत है हमारी भी, इज्जत करते हैं तुम्हारी भी, इज्जत बना के चलो। सेम लेंथ की आर्क, ये लेंथ एल है, ये लेंथ भी एल है, ठीक है ना। ये एल लेंथ एक जगह तो बना रही है साठ डिग्री का एंगल, यहां पे तो बना रही है मान लो साठ डिग्री का एंगल, थीटा वन जो है साठ डिग्री का एंगल बना रही है, और ये जो थीटा टू जो बनाया इसने, ये बनाया मान लो पिचहत्तर डिग्री, एक जगह बना रही है साठ डिग्री का एंगल और दूसरी जगह बना रही है पिचहत्तर डिग्री का एंगल। इसकी रेडियस मान लेते हैं स्मॉल are है, इसकी रेडियस मान लेते हैं कैपिटल आर है। हमको क्वेश्चन पूछा है कि इनकी रेडियस का रेशियो बताओ। आप बताओ small r by capital R क्या होगा, आप बताओ small r by capital R क्या होगा। तो यहां पे देखिए, पहले तो मैंने कहा था कि एल बाय are जो है वो थीटा टू होता है, ठीक है ना। यहां पे देखिए जो थीटा टू है हमारा, ये एल बाय are है, थीटा टू जो है वो एल बाय are होगा, और यहां का जो थीटा वन है ये एल बाय कैपिटल आर होगा, ठीक है ना। Length of arc upon radius होता है। लेकिन एक बात मैंने आपको समझाई थी कि जो थीटा लेने हैं, तुम्हारे बड़े भैया ने तुमको समझाया था कि जो थीटा लेने हैं ये थीटा हमारे रेडियन के अंदर ही लेने हैं। अगर आप इनको डिग्री में लोगे तो आप फिर मेरी बात मान नहीं रहे हो, अपमान कर रहे हो। लेना नहीं है, डिग्री में थीटा नहीं लेना है, अपने को थीटा यहां पे रेडियन के अंदर ही लेना है। दुनिया चाहे इधर से उधर हो जाए, थीटा इधर लेंगे तो रेडियन में लेंगे। तो 75 डिग्री को पहले रेडियन में कन्वर्ट करेंगे, 75 डिग्री को पहले रेडियन में कन्वर्ट करें, कितना रेडियन बनेगा बता देता हूं। 180 डिग्री पाई रेडियन के बराबर होता है, एक डिग्री पाई बाय 180 रेडियन के बराबर होगा। और 75 डिग्री को देखोगे तो पाई बाय 180 इंटू पचहत्तर के बराबर होगा, ठीक है। और जब आप इसको <coughs> सॉल्व करोगे जब आप इसको सोल्व करोगे तो इसको 15 से कैंसिल करेंगे तो 15 फाइव ज़ा हो जाएगा और ये 12 पे कैंसिल होगा तो 5 पाई बाय 12 आ गया यहाँ पे, ठीक है। और 60 डिग्री को रेडियन में कन्वर्ट करेंगे तो 60 डिग्री होता है हमारा पाई बाय 3 रेडियंस, ठीक है, क्लियर एकदम। तो यहां जो थीटा टू है वो आ गया 5 pi by 12 equal to L upon L upon R, और यहां पे आ गया pi by three equal to small L upon capital R, ठीक है। तो ये जो है ये इक्वेशन नंबर वन बनी है, ये बनी है इक्वेशन नंबर टू। आप इक्वेशन नंबर वन और टू को कर दीजिए डिवाइड, आप कर दें divide equation one and two. Equation one और टू को डिवाइड करेंगे तो फाइव पाई बाई ट्वेल्व और पाई बाई थ्री लेफ्ट साइड में आ जाएंगे डिवाइड होकर के, five pi by twelve divide by pi by three equal to right side में क्या आएगा, एल बाय आर और एल बाय कैपिटल आर आ जाएगा, L by small R L by capital R. तो पाई से पाई कैंसिल, तो यहाँ पे देखिए five by twelve into three by one आ गया, यहाँ आ गया capital R by small R, तो capital R ratio small R मिल गया अपने को फाइव रेशो फोर, कितना मिल गया five ratio four, capital R ratio small R अपने को मिल गया फाइव रेशो फोर, यही इसने पूछा था, ठीक है। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। सिंपल सा क्वेश्चन है, 40 डिग्री 20 मिनट्स को रेडियन में कन्वर्ट करना है। अभी सिखाया था आपको, जल्दी से कर देते हैं इस सवाल को तो अपन सॉल्व। ये तो बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है। 40 डिग्रीज 20 मिनट्स, तो ये हो जाएगा 40 डिग्रीज प्लस 20 मिनट्स, तो जो 20 मिनट्स है उसको लिख दिया 20 बाय 60 डिग्रीज, ठीक है। तो देखा 40 प्लस 1 बाय थ्री डिग्रीज हो गया, ये 121 बाय थ्री डिग्री होता है, ठीक है। पहले मैंने इस मिनट को डिग्री में कन्वर्ट कर लिया, पूरा तामझाम डिग्री में आ गया है, पूरा तामझाम डिग्री में आ गया है। अब इसका रेडियन बनाना इजी है। कैसे? हम जानते हैं कि वन डिग्री जो है, अभी सिखाया था मैंने आपको, वन डिग्री जो है ये पाई बाय 180 रेडियन के बराबर होता है। तो 121 बाय थ्री डिग्रीज जो होंगे ये pi by 180 into one twenty one by three radians के बराबर होंगे। तो आंसर आ गया अपना 121 पाई बाय 540 रेडियंस।
बात समझ आ रही कि नहीं आ रही? तो इस तरीके से रेडियन मेजरमेंट में तो कोई टेंशन अपने को होनी ही नहीं चाहिए, ठीक है जी। तो यहाँ पे मुझे लगता है एंगल से आप कंफर्टेबल हो। इस तरीके के छोटे मोटे ज्योमेट्री के क्वेश्चंस आएंगे। यहाँ पे जिस तरीके से सवाल किया था हमने, ज्योमेट्री के जो सवाल होंगे सारे सवाल आपसे बन जाएंगे, ठीक है। और इस तरीके से अगर एक यूनिट से दूसरी यूनिट में कन्वर्जन का सवाल आए, डिग्री से रेडियन का आए या फिर रेडियन से डिग्री का आए, उस तरीके के सवाल भी I hope आपसे भी बन जाएंगे, ठीक है। मैं और क्वेश्चंस जो है क्वेश्चन सॉल्विंग में डिस्कशन करता रहूंगा, क्लियर है। मूव करते हैं आगे, एंगल का डिस्कशन खत्म हो चुका है। अब आइए अपन शुरुआत करते हैं हमारे ट्रिगोनोमेट्रिक रेशियोज के डिस्कशन की। trigonometry को जनरली अपन एक राइट एंगल ट्रायंगल के अंदर ही लगाते हैं। राइट एंगल ट्रायंगल में जो साइड्स के साथ एंगल की जो रिलेशन बनती हैं उन्हीं को trigonometry में डिस्कशन किया जाता है, ठीक है। आ, लेकिन अगर कोई ट्रायंगल राइट एंगल ट्रायंगल ना भी हो तो उसके अंदर परपेंडिकुलर ड्रॉप करके राइट ट्रायंगल बना के भी trigonometry का इस्तेमाल किया जा सकता है। तो अगर एक एबीसी ट्रायंगल ले ली मैंने, राइट एंगल ट्रायंगल ले ली मैंने एबीसी, तो ये तो आपको मालूम होगा कि अगर मान लो इस एंगल का ये वाला एंगल मैं देख लूं, इस एंगल को थीटा मान लूं, तो थीटा के सामने वाला जो साइड है ट्रायंगल का ये परपेंडिकुलर होता है, ये वाला साइड बेस होता है, और सबसे जो लंबी साइड है वो हाइपोटेन्यूज होता है, इसको हाइपोटेन्यूज बोलते हैं। सबसे लंबी साइड होती है ये राइट एंगल ट्रायंगल की, ठीक है। और राइट एंगल ट्रायंगल की एक खूबसूरत प्रॉपर्टी जिसको हर कोई जानता है वो होती है पाइथागोरस थ्योरम। पाइथागोरस थ्योरम होती है P square plus B square equal to H square, ये होती है पाइथागोरस थ्योरम, ठीक है। और राइट एंगल ट्रायंगल में छह ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज डिफाइन कर रखे होते हैं। साइन थीटा टेंथ क्लास में ऑलरेडी सीखे जा चुके हैं, sine theta, cos theta, tan theta, बस एक मैं जल्दी से ब्रशअप करवा देता हूं ताकि अपने को सारे के सारे फॉर्मूले जो हैं वो एक बार रिवाइज हो जाएं, एक जगह वापस आ जाएं, क्योंकि इन फॉर्मूलों इन फॉर्मूला का इस्तेमाल आगे भी होने वाला है। जितनी टेंथ क्लास तक की trigonometry हमने सीखी है उस पूरी trigonometry का इस्तेमाल हम इलेवेंथ क्लास की trigonometry में लेंगे। तो टेंथ क्लास के जितने भी फॉर्मूला थे वो सारे के सारे मैं यहाँ पे राइट डाउन कर देता हूँ। इनकी लिस्ट आप बना लीजिए और उनको याद करना बिल्कुल जरूरी है, और बहुत सारे लोगों को तो याद होंगे भी, ठीक है। साइन थीटा होता है perpendicular upon h, cos theta होता है base upon h, tan theta होता है perpendicular upon base, cot theta होता है base upon perpendicular, secant theta होता है h upon b, cosec theta होता है एच अपॉन बी, ठीक है। आप नोटिस कर सकते हैं इसको और इसको देख करके कि साइन थीटा और कोसेक थीटा एक दूसरे के रेसिप्रोकल हैं, ठीक है ना। ये p बाई एच है, ये एच बाई पी है। इन दोनों को यहां से नोटिस कर सकते हैं कि जो साइन थीटा है उसको वन बाय कोसेक थीटा लिख सकते हैं, या यूं कहूं कि जो कोसेक थीटा है उसको आप वन बाय साइन थीटा लिख सकते हैं, ठीक है। कोस थीटा और सेक थीटा एक दूसरे के रेसिप्रोकल हैं, ठीक है ना। यहाँ पे देख सकते हैं एच, ये बी बाय एच है और ये एच बाय बी है, तो आप सेक थीटा को लिख सकते हैं one by cos theta and similarly cos theta को लिख सकते हैं one by sec theta. Tan theta और कोट थीटा को देखिए, ये एक दूसरे के रेसिप्रोकल हैं। टेन थीटा और कोट थीटा ये एक दूसरे के रेसिप्रोकल हैं। आप कोट थीटा को लिख सकते हैं वन बाय टेन थीटा, या फिर टेन थीटा को भी लिख सकते हैं आप, टेन थीटा को भी लिख सकते हैं आप वन बाय कोट थीटा, ठीक है। Sec theta one by cos theta है तो कोस थीटा भी हो जाएगा one by sec theta. Clear है एकदम, बेसिक बेसिक सी बातें हैं। एक और चीज नोट करने वाली है, साइन थीटा और कोस थीटा को जब अपन डिवाइड कर देंगे तो एच और एच कैंसिल होके पी बाय बी बन जाएगा, टेन थीटा बन जाएगा, ठीक है। तो साइन थीटा और कोस थीटा को डिवाइड करने पे बनता है टेन थीटा, और टेन थीटा का रेसिप्रोकल कर दें तो बनता है कोट थीटा, मतलब कोस थीटा और साइन थीटा को डिवाइड करने पे बनता है आपका कोट थीटा। क्लियर है एकदम। तो ये सारे सिंपल फॉर्मूले एकदम याद होने चाहिए, बेसिक डेफिनेशन है, बेसिक डेफिनेशन है, ये भी सारी की सारी अपने को याद होने चाहिए। क्लियर है। अब देखिए, एक स्टूडेंट ने काफी पहले मुझसे एक सवाल पूछा था कि जी ये बताइए ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज जो ये होते हैं ये छह ही क्यों होते हैं, ठीक है ना। मतलब ये छह ही क्यों होते हैं, सात नहीं होते, पांच नहीं होते, चार नहीं होते, है ना, आठ नहीं होते, टेन नहीं होते, इलेवन नहीं होते, ये छह ही क्यों होते हैं, सिक्स ही क्यों होते हैं। बड़ी इंटरेस्टिंग बात है। आप इस सेशन को पॉज करें और थोड़ी बुद्धि लगाएं, सोचें कि ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो छह क्यों होते हैं, ठीक है। मैं बता देता हूं आपको क्या होता है। तीन साइड हैं यहाँ पे, P, B और H। तीन साइड में दो दो करके रेशियो बनाओगे तो मात्र छह पॉसिबिलिटी हैं। आप अगर P और H का लोगे तो P और H का रेशियो बनेगा P बाय H या H बाय P। आप अगर B और H का बनाओगे रेशियो तो B by H, H by B दो बनेंगे, और P और B का बनाओगे तो P बाय B और B बाय P दो ये बनेंगे। तो तीन साइड्स का इस्तेमाल करके, तीन साइड्स का इस्तेमाल करके दो दो के जब रेशियो बनाओगे तो मात्र छह ही रेशियो बनते हैं, सातवां रेशियो नहीं बनता, ना ही पांच रेशियो बनते हैं, टोटल छह रेशियो बनते हैं, इसलिए छह यहाँ पे ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज डिफाइन किए गए हैं। करेक्ट है एकदम। ये सारे बेसिक फॉर्मूला के साथ साथ आपने जो और फॉर्मूला सीखे थे वो भी मैं आपको बता देता हूं, जिनको आप ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटीज बोलते हैं। बड़े शानदार फॉर्मूला हैं और खूब इस्तेमाल में वो फॉर्मूला किए जाते हैं। सबसे पहला तो आपने सीखा था sine square theta plus cos square theta equal to one. एक सीखा था आपने secant square theta minus tan square theta equal to one.
Cosec square theta minus cot square theta equal to one. तीन हमने ये सीखी थी जिनको बोलते हैं ट्रिगोनोमेट्रिक आइडेंटिटीज, ठीक है ना। तीनों की तीनों वापस से देख लीजिए, रिवाइज कर लीजिए, घूर लीजिए इनको, एकदम दिमाग में फिट होनी चाहिए। मुझे लगता है कि सबको मालूम भी होंगी, नहीं मालूम तो वापस याद कर ले। यहाँ पे बच्चों को मैं बोलता हूँ कि ये तीनों आइडेंटिटीज जो होती हैं बड़ी बदमाश आइडेंटिटीज हैं, तीनों कुछ नहीं है, पाइथागोरस थ्योरम का ही एक रूप है। ये पाइथागोरस थ्योरम का ही रूप बदल के लिखा हुआ है, पाइथागोरस थ्योरम का ही रूप बदल के लिखा हुआ है। तीनों की तीनों आइडेंटिटी जो है वो पाइथागोरस थ्योरम से ही निकल करके आती हैं। कैसे निकल करके आती हैं, एक आइडेंटिटी का प्रूफ बता देता हूं आपको, इसका प्रूफ बता देता हूं, इनका प्रूफ भी आप खुद कर सकते हो उसी प्रकार से। आपको मालूम होना चाहिए हर फॉर्मूले की जड़ क्या है। trigonometry में अगर चीजों की जड़ मालूम होगी, trigonometry बहुत शानदार होती चली जाएगी। करेक्ट है जी। पाइथागोरस थ्योरम होती है P square plus B square equal to H square. दोनों तरफ अगर मैं एच स्क्वायर से डिवाइड कर दूं, दोनों तरफ एच स्क्वायर से मैं डिवाइड कर दूं, तो लेफ्ट साइड हो जाएगी P square plus B square by H square, right side हो जाएगी H square by H square. तो लेफ्ट साइड हो गई आपकी p बाई एच का whole square plus B by H का होल स्क्वायर इक्वल टू, ये कैंसिल होकर के आ गया वन, ठीक है। P बाई एच क्या होता है? P बाई एच होता है साइन थीटा, आपको मालूम है। P बाई एच क्या होता है? Sine theta. B by H क्या होता है? Cos theta. तो यहां से देख सकते हैं sine square plus cos square theta कितना हो गया? वन। तो मैंने एक आपको प्रूफ करके दिखा दिया, sine square theta plus cos square theta equal to one होता है। करेक्ट है एकदम। Secant square theta minus tan square theta one होता है, cosecant square theta minus cot square theta भी वन होता है, ठीक है। याद होनी चाहिए कैसे प्रूफ होती हैं, इस थ्योरम का इस्तेमाल करते हुए प्रूफ होते हैं। आप खुद ब खुद, मैं आपको बोल रहा हूं, मेरी सलाह मानिए, आप खुद ब खुद, एक मैंने प्रूव करके दिखा दी, दो आप खुद प्रूफ करके आ, देखें, और अगर आपसे प्रूफ हो जाती हैं तो नीचे कमेंट बॉक्स में आप बताएं कि हाँ जी मैंने इनको प्रूफ कर लिया है, ठीक है। मैं देखूंगा किस किस से प्रूफ हुई, किस किस से प्रूफ नहीं हुई, कितनी जनता प्रूफ कर पाती है। करेक्ट है जी। कुछ और आइडेंटिटीज आपको बता देता हूं मैं, ये सारी याद हो जानी चाहिए आपको। कुछ और तीन एडवांस्ड आइडेंटिटीज हैं, तीन और हैं एडवांस्ड आइडेंटिटीज, आइडेंटिटीज ये भी याद होनी चाहिए। जो जेई के स्टूडेंट्स हैं ना, ओनली फॉर जेई, जेई के स्टूडेंट्स याद रखते हैं इनको। ये है बेसिक आइडेंटिटीज, बेसिक आइडेंटिटीज है हमारी।
तीन हमें और लिख देता हूं, एडवांस्ड आइडेंटिटीज लिख देता हूं। तीनों की तीनों एडवांस्ड आइडेंटिटीज भी याद हो जानी चाहिए। कौन कौन सी हैं मैं आपको मस्त बात बताऊं कि secant square theta into cosecant square theta, secant square theta into cosecant square theta, secant square theta plus cosec square theta के बराबर होता है। सीकेंट स्क्वायर थीटा और कोसिकेंट स्क्वायर थीटा बड़ी मस्त चीजें होती हैं, उनको आप मल्टीप्लाई कर लो या ऐड कर लो, बात एक ही चीज है। मैथ्स में बहुत सारे नंबर ऐसे होते हैं जिनको आप मल्टीप्लाई कर लो या फिर ऐड कर लो, आंसर एक ही आता है। आप सोच रहे हो यार ऐसे कौन से नंबर हैं जिनको मल्टीप्लाई करो और ऐड करो सेम आंसर आए। आप सोचना जरा ऐसे नंबर्स के बारे में, ऐसे कई नंबर्स के बारे में सोचना और मुझे बताना कि मल्टीप्लाई करने पे और ऐड करने पे सेम उत्तर दें, ऐसे कौन कौन से नंबर हैं। एक पेयर तो बता देता हूं आपको, टू और टू ऐसे नंबर हैं, इनको मल्टीप्लाई करो टू इंटू टू या टू प्लस टू करो, बात एक ही रहेगी। और भी बहुत सारे नंबर हैं, वो आपको सोचने हैं, बताने हैं। तो secant square theta, cosecant square theta इतनी मस्त चीजें हैं, मल्टीप्लाई करो और ऐड करो बराबर आती हैं। टेन स्क्वायर थीटा और sine square theta, tan square theta और साइन स्क्वायर थीटा भी बड़ी मक्खन चीजें हैं। टेन स्क्वायर थीटा और साइन स्क्वायर थीटा को मल्टीप्लाई कर लो या फिर इनको माइनस कर लो, आंसर एक आता है। मतलब जो tan square theta into sine square theta है वो tan square theta minus sine square theta के बराबर होता है। और यही हरकत होती है कोट स्क्वायर थीटा और कोस स्क्वायर थीटा की। कोट स्क्वायर थीटा और कोस स्क्वायर थीटा को आप मल्टीप्लाई करो या फिर इनको आप माइनस करो, बात एक ही होती है। ये तीन एडवांस्ड आइडेंटिटीज हैं। कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन करने वाले अच्छे बच्चे इनको याद करते हैं, आपको भी याद होने चाहिए, ठीक है। एक आइडेंटिटी आइए प्रूव कर लेते हैं। Secant square theta into cosec square theta equal to secant square theta plus cosec square theta, ठीक है। बची हुई दो आइडेंटिटी आपको प्रूव करना होमवर्क में होगा, ठीक है। बिल्कुल बिल्कुल वैसे ही प्रूव होंगी जैसे पहले वाले प्रूव कर रहा हूं, लगभग वैसे ही होनी है, कोई ज्यादा लंबा चौड़ा गेम नहीं है। लेफ्ट हैंड साइड ले लिया मैंने, secant square theta into cosecant square theta, ठीक है। तो इसको मैंने लिख दिया, सीकेंट स्क्वायर थीटा को लिख दिया one by one by cos square theta और कोसेक स्क्वायर थीटा को लिख दिया one by sine square theta. क्यों लिख दिया? क्योंकि कोसेक वन बाय साइन होता है और सेक वन बाय कोस होता है, करेक्ट है। अब देखिए ये हो गया हमारा कुछ इस क्वांटिटी के इक्वल। मेरी नजर इस वन पे गई, मुझे मालूम है कि sine square theta plus cos square theta one होता है, तो मैंने वन की जगह पे, इस वन की जगह पे sine square theta plus cos square theta लिख दिया। इस वाले वन की जगह पे मैंने फिट कर दिया sine square theta plus cos square theta. मैं लिख सकता हूं, क्यों लिख सकता हूं भाई है कुछ भी लिख सकता है, ठीक है ना, लेकिन लिखता वही हूं जो सही है। वन जो है वो sine square theta plus cos square theta के बराबर होगा, ठीक है। और डिवाइड में है cos square theta into sine square theta, divide में है cos square theta into sine square theta, divide में है cos square theta into sine square theta. ये जो कोस स्क्वायर थीटा और साइन स्क्वायर थीटा है ना, मुझको तो बहुत प्यार है इनसे, ऐसा लगता है कि इनको चूम लूं। Cos square theta sine square theta बड़ी मस्त चीजें हैं trigonometry में, डिफरेंशिएशन में, इंटीग्रेशन में, मतलब मक्खन चीजें हैं ये। अलजेब्रा में भी बहुत सारे सवाल उड़ा देती हैं ये तो, है ना। खैर इमोशनल नहीं होने का, ठीक है ना। वापस आते हैं यहाँ पे, secant square theta cosecant square theta को one by cos square one by sine square लिखा। ये जो वन था ना, ये वाला वन, इस वन को लिखा sine square plus cos square, correct है। डिवीजन में ये डिनोमिनेटर था, लिख दिया अलग अलग। आप देखेंगे यहाँ पे इससे कैंसिल हो गया, यहाँ पे ये दोनों चीजें कैंसिल हो गई, ठीक है। One by cos square theta secant square theta होता है, ध्यान से देखें यहां बचा one, one by cos square theta secant square theta होता है, और one by sine square theta होता है कोसिकेंट स्क्वायर थीटा, और यहां बीच में था प्लस का निशान। प्रूफ कर दिया है, प्रूफ कर दिया है secant square theta into cosecant square theta secant square theta plus cosecant square theta के बराबर होता है। तो इति सिद्धम, हेंस प्रूव्ड। हंसते हुए हम बोलेंगे हमने प्रूफ कर दिया, करेक्ट है। ये वाली दोनों आइडेंटिटी खुद प्रूफ कीजिए और जो प्रूफ है उसका लिंक कमेंट बॉक्स में डालें। अनाउंस करूंगा मैं कितने लोगों ने प्रूफ किया है नेक्स्ट टाइम पे, ठीक है। प्रूफ किया कि नहीं किया, सही किया कि नहीं किया, खुद ईमानदारी से खुद प्रूव करना है, ठीक है। तो आज के हमारे पहले trigonometry के इस bhannat बेसिक लेक्चर में इतना ही। चलने का वक्त हो चुका है, एज यूजुअल मन बिल्कुल नहीं है, लेकिन वापस आना है तो जाना होगा। इस दुनिया में भी वापस आना है तो जाना पड़ता है। Bye bye, take care, keep smiling, keep smiling, हंसते रहें and keep doing maths, keep smiling and keep doing maths. Maths is beautiful. Maths बड़ा मस्त है। मैं एक बुक पढ़ रहा था लाला हरदयाल की, हमारे स्वतंत्रता सेनानी रहे हैं लाला हरदयाल। तो उस बुक में उन्होंने, लाला हरदयाल का मैथ्स बहुत अच्छा था, उस बुक में उन्होंने लिखा है कि जो लोग मैथ्स को बोरिंग समझते हैं, हंड्रेड परसेंट वो लोग खुद ही बोर होते हैं, क्योंकि मैथ्स जो है ना वो हंड्रेड परसेंट प्योर साइंस है, वो बोर हो ही नहीं सकते। नेचुरल साइंस है, maths is the most natural science, mathematics can not be boring, it's the person who is boring. So maths boring नहीं है दोस्तों, मैथ्स मजेदार है। भाई की बात को याद रखना। आज के लिए इतना ही, फिर मुलाकात होगी, दुआओं में याद रखना।
पढ़ाई करते रहें, ऑल द वेरी बेस्ट।